आज हम बात करते हैं गरीब और मध्यम वर्ग के लोग पैसे के बारे में क्या सोचते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं, हम जो बोलते हैं हम वैसा ही सोचने लगते हैं। आपने भी पैसे के बारे में बचपन में कुछ ना कुछ जरूर सुना होगा और हम वैसा ही महसूस करने लगते हैं। जैसे पैसा पेड़ पर नहीं उगता तो हमें लगता है कि पैसा कमाना बहुत मुश्किल है और हम कमाने से ज्यादा बचाने की सोचते हैं। हमने बचपन में कभी नहीं सुना कि पैसा सिर्फ चीजों को इधर से उधर करने का एक माध्यम है, एक जरिया है। तो चलिए जानते हैं कि क्यों कुछ लोगों के लिए पैसा कमाना इतना आसान है और क्यों कुछ लोगों के लिए पैसा कमाना इतना मुश्किल है। क्यों पैसे वाले का बच्चा पैसे वाला बनता है और गरीब या मध्यम वर्ग के इंसान का बच्चा गरीब और मध्यम वर्ग का ही रह जाता है। इसका पहला कारण यानी रीजन है कि हम पैसे के बारे में क्या सोचते हैं। तो आज हम उन रोजमर्रा यानी डेली लाइफ में पैसा कमाना क्यों मुश्किल या हम पैसा क्यों नहीं कमा पा रहे, उन वर्ड्स या उन लाइंस के बारे में बात करते हैं। तो पहली लाइन है money doesn't grow on trees. ये लाइन शायद हम सबने सुनी होगी। इसका मतलब है कि पैसा पेड़ पर नहीं उगता। इससे हमें लगता है कि पैसा कमाना बहुत मुश्किल है। दूसरी लाइन है money is filthy and dirty, मतलब पैसा कमाने के लिए आपको भ्रष्ट या मैला अपवित्र होना पड़ेगा। पैसा कमाने के लिए आपको डर्टी काम करने पड़ेंगे। जब आप पैसे के लिए ऐसा सोचेंगे तो मनी को लेकर, पैसे को लेकर आप नेगेटिव हो जाओगे। पैसे को लेकर आप अच्छा नहीं सोचोगे और पैसा आपकी तरफ आकर्षित नहीं होगा। इसी से ही रिलेटेड एक और लाइन है कि मनी इज इविल, मतलब पैसा बुराई है और अगर पैसा बुराई है तो हम बुरे काम कैसे कर सकते हैं। तीसरी लाइन है I am poor but clean और गुड। इसका मतलब है मैं गरीब हूं लेकिन मैं साफ हूं, शुद्ध हूं, अच्छा हूं। मतलब आप गरीबी को अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हैं और अमीर लोगों को कोस रहे हो और गरीब होने की ईगो को सेटिस्फाई कर रहे हो। चौथी लाइन है richpeople are crook people, अमीर लोग बदमाश होते हैं। इन सब शब्दों से हम पैसे को लेकर अपने दिमाग में एक गलत, एक नेगेटिव इमेज बना लेते हैं और कहीं ना कहीं गरीबों को सही बता रहे होते हैं। और फिर जैसा आप सोचोगे भगवान आपको वैसा ही देगा। फिफ्थ लाइन है I don't want to have money and be stuck up, मतलब मुझे इतना पैसा नहीं चाहिए कि मैं उसी में फंस जाऊं। छठी लाइन है I will never get a good job, मुझे कभी अच्छी नौकरी नहीं मिलेगी। तो आप गंदी नौकरी मांग रहे हो और वही आपको मिलेगी। Seventh line I will never make any money, मैं कभी पैसा नहीं कमा पाऊंगा। आप कहीं ना कहीं मांग रहे हो कि आपको पैसा ना मिले।
आठवीं line, money goes out faster than it comes in. पैसा दोगुनी स्पीड से जाता है जितना आता है उससे। मुझे लगता है कि ये सब बात किसी गरीब आदमी ने लिखी या कही होंगी और वो हिम्मत भी हार गया होगा। नौवीं line, I am always in डेप्ट। मैं हमेशा कर्ज में डूबा रहता हूँ। इसमें आपकी कमी है कि आप पैसा नहीं कमा पा रहे हो। पैसे को जिम्मेदार मत ठहराओ। दसवीं line, poor people can never get out from under. गरीब लोग कभी भी गरीबी से बाहर नहीं आ सकते। इसका मतलब आप आलसी हो, आप कोशिश नहीं कर रहे हो, आपको गरीबी में मजा आ रहा है और आप चाहते हो कि सब गरीब ही रहें। ग्यारहवीं line, my parents were poor and I will be poor. मेरे माँ बाप गरीब थे तो मैं भी गरीब ही रहूंगा। यहाँ आप अपनी नाकामयाबी अपने माता पिता पर थोप रहे हो। बारहवीं line, artist have to struggle. कलाकार को संघर्ष करना पड़ता है। यहाँ आप भूल रहे हो कि पैसा कमाना भी एक कला है और कला कोई भी सीख सकता है। तेरहवीं line, only people who cheat have money. जो धोखेबाज होते हैं वही पैसा कमा सकते हैं। Fourteenth line, I couldn't charge that much. मतलब मैं इतनी फीस नहीं ले सकता। यहाँ आप अपने आप पर विश्वास या आप कॉन्फिडेंट नहीं हो। आप चार्ज करके तो देखो पहले। Fifteenth line, I don't deserve. मैं योग्य नहीं हूं। यहाँ फिर अंडर कॉन्फिडेंस, क्योंकि किसी ने पैसों को लेकर कॉन्फिडेंस सिखाया ही नहीं। सोलहवीं line, I am not good enough to make money. मैं पैसा कमाने के लिए पर्याप्त नहीं हूं, काबिल नहीं हूं। ये सब हमें सोसाइटी ने सिखाया है। जब तक आपको अपने आप पर विश्वास नहीं होगा तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। Seventeenth line, never tell anyone what I have in the bank. किसी को बताना नहीं मेरे पास बस इतना ही पैसा है। क्यों डरते हो, किससे डरते हो? और पैसा डरपोक लोगों के पास तो जाता ही नहीं है, क्योंकि डरपोक लोग पैसा जोड़ते हैं, खर्च नहीं करते, और इसलिए डरपोक लोगों को पैसे की जरूरत बहुत कम पड़ती है। Eighteenth line, never lend money. किसी को पैसा उधार ना दो। फिर से वही डर। उन्नीसवीं line, a penny saved is a penny earned. एक पैसा बचाना मतलब एक पैसा कमाना। यहाँ बचाने पर ध्यान है, कमाने पर नहीं। बीसवीं line, save for the rainy day. मुश्किल समय के लिए बचा कर रखो। हाँ, सेविंग करो, पर सारा टाइम सेविंग पर ध्यान मत दो, कमाने पर दो। इक्कीसवीं line, a depression could come at any moment. आप पैसा कमाते कमाते पागल हो जाओगे, एंजाइटी हो जाएगी, डिप्रेशन हो जाएगा, अवसाद हो जाएगा। बाईसवीं line, money only comes from hard work. पैसा सिर्फ मेहनत से कमाया जाता है। ये सब वो कारण है जिसकी वजह से पैसा हमारे पास नहीं आता। आप इन सब में से किस पर विश्वास करते हो? क्या अब आपको लगता है कि इन सब पर विश्वास करने से आपके पास पैसा या समृद्धि, प्रोस्पेरिटी आ सकती है? ये सब पुरानी कहावतें हैं। शायद आपका परिवार इन सबको मानता होगा, लेकिन आप सबको ये विचार छोड़ने होंगे। MIND ACT को लगता है कि पैसा कमाना या ट्रू प्रोस्पेरिटी जब आएगी जब आप अपने बारे में अच्छा सोचेंगे और अच्छा फील करेंगे, और इस सब से आपको आजादी मिलेगी जो आप करना चाहते हो और कब करना चाहते हो। यह सब कितना या इतना पैसा कमाने की बात नहीं है, यह आपकी सोच बदलने की बात है।
It is a state of mind. Prosperity और lack of it is an outer expression of the ideas in your head. पैसा कमाना या पैसे की कमी आपके दिमाग में विचारों का एक बाहरी अभिव्यक्त है। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब MIND ACT.